Hello guys, welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो फाइनली अब आप लोग का Delhi High Court का रिजल्ट आ चुका है और जैसा कि मैंने आप लोगों को बोला था कि रिजल्ट आपका फरवरी के एंड होने से पहले पहले आ जाएगा, तो फाइनली रिजल्ट आ चुका है। And from my side many many congratulation to all the candidate जो कि सेकंड फेज़ के लिए सिलेक्टेड हुए हैं, ठीक है। एंड अब बात आती है कि Descriptive Test कब होगा। बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कब होगा Descriptive Test एंड डिस्क्रिप्टिव की तैयारी कहाँ से करनी है, इसके अलावा मॉक टेस्ट कहाँ से लगाने हैं, तो इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। उससे पहले if you have not subscribe this channel then please do subscribe the channel, also press the bell icon so you can get all the latest update from our channel. I hope अब तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लिया होगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि Descriptive Test आप लोग का कब होगा। तो दोस्तों आपका जो Descriptive Test है, मैंने आपको बोला था जिस दिन आप लोग का रिजल्ट आएगा उससे विद इन फिफ्टीन डेज़ में आप लोग की जो Descriptive Test की एग्ज़ाम डेट है वो आ जाएगी। तो मैं एग्ज़ाम डेट की बात कर रहा हूँ, तो आप ये मान के चलो, आप तो बस ये टारगेट लेके लेके चलो कि अगले पंद्रह दिन में आप लोग का Descriptive Test है। ऐसा टाइम टेबल बनाओ अगले पंद्रह दिन का, अगले पंद्रह दिन तक आपकी जो कंप्लीट तैयारी है अगले पंद्रह दिन के बेसिस पर आप लोग को अपनी प्रिपरेशन करनी है। तो आप ये मान के चलो अगले पंद्रह दिन के बाद आपका Descriptive Test है, ठीक है। और अब बात करते हैं कि डिस्क्रिप्टिव की तैयारी कहाँ से करनी है, मॉक टेस्ट कहाँ से लगाना है। सबसे पहले हम बात करते हैं मॉक टेस्ट के बारे में। अगर आप लोग डिस्क्रिप्टिव के Complete Mock Test लगाना चाहते हो, आप लोगों को पता है कि part A part B descriptive में दो पार्ट है, है ना। तो पहले मैं क्लियर कर दूं कि पहला जो आपका जो फेज़ वन हुआ जिसका अभी रिजल्ट आया वो आपका क्वालिफाइंग नेचर था, उसके मार्क्स नहीं ऐड होने थे, लेकिन अब डिस्क्रिप्टिव के मार्क्स ऐड होने हैं। तो प्लीज़ डिस्क्रिप्टिव अच्छे से कर लेना। मैंने पहले भी बोला था रिजल्ट का वेट मत करो, प्लीज़ आप लोग डिस्क्रिप्टिव की तैयारी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। तो बहुत सारे कैंडिडेट कैंडिडेट्स ने कर दी थी और कुछ ने नहीं की, इट्स कम्प्लीटली ओके। अभी भी आपके पास काफ़ी इनफ टाइम है, अभी भी आप लोग तैयारी शुरू, शुरू कर दो, ठीक है। तो मैं क्या कह रहा था, दो पार्ट में होगा डिस्क्रिप्टिव का टेस्ट। पहले पार्ट ए में आपके Essay Writing आएगा एंड Letter Writing आएगा, और सेकंड जो पार्ट बी है उस पार्ट बी में आप लोगों का ग्रामर के क्वेश्चंस आएंगे एंड then आप लोगों का Translation आएगा। तो इसी कंप्लीट बेसिस, इसी पैटर्न पर बेसिस पर आपको टोटल दस मॉक टेस्ट है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हो। और कंप्लीट जो मॉक टेस्ट है विद आपको कंप्लीट सॉल्यूशन मिलेंगे। लाइक Essay Writing का, अगर उसमें Essay Writing का क्वेश्चन दिया हुआ है मॉक टेस्ट में, essay writing then Letter Writing, इन सब के आपको कंप्लीट सॉल्यूशन भी दिए हुए हैं मॉक टेस्ट में। इसके अलावा ग्रामर के जितने भी क्वेश्चंस आएंगे इन सब के कंप्लीट सॉल्यूशन दिए हुए हैं, Translation का सॉल्यूशन दिए हुए हैं, ठीक है। तो जाओ अच्छे से मॉक टेस्ट डाउनलोड करो और तैयारी करो। अब बात करते हैं कि अगर हम हमें मॉक टेस्ट डाउनलोड नहीं करना, Essay Writing और Letter Writing और Translation करना है, तो यहाँ ये कहाँ से करें। तो इन सब के लिंक भी मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए है। जो चीज़ आप लोग डाउनलोड करना चाहो वो जाके डाउनलोड कर सकते हो। सारे लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Essay Writing अच्छे करना चाहते हो, Essay writing लाइक जो अभी आपके हॉट टॉपिक्स है, लाइक आपका कोरोना वायरस हो गया, फार्मर्स बिल हो गया, ये आपके कुछ हॉट टॉपिक्स है जिन पर ऐसे पूछे जा सकते हैं Delhi High Court में। तो ये सारे टॉपिक्स कवर करना चाहते हो, इन पर अच्छे से ऐसे लिखे हुए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जाके डाउनलोड कर लेना। Translation, letter writing, letter writing और इन सब पे आपको मिल जाएगा, जाके डाउनलोड कर लो, लिंक आपको सारे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो डिस्क्रिप्टिव आपको पता है मार्क्स इसके ऐड होएंगे, तो इसको लाइटली मत लेना, सीरियसली इसकी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। फेज़ वन क्लियर होना बहुत अच्छी न्यूज़ है, तो सेकंड पड़ाव पर आप आ चुके हो, यहाँ पे आप लोग ढीले नहीं हो सकते, आपको बहुत डेडिकेशन से तैयारी करनी है। और मैं बोल रहा हूँ आप पंद्रह दिन का मान के तैयार, टाइम आपको ज़्यादा मिलेगा, मैं आपको पंद्रह दिन कम बोल रहा हूँ, बट ये चीज़ मान के आप लोग अपनी प्रिपरेशन करो, ठीक है। बाकी उसके बाद आपको रिवाइज़ करना, ऐसे रिवाइज़ करना, Letter रिवाइज़ करना, नए नए तरीके के जो आपके लिखने हैं वो इम्प्रूव करना, अपनी जो राइटिंग स्किल है वो इम्प्रूव करना। एंड टाइपिंग की बात करूँ तो अगर आपके पास टाइम मिलता है, अगर आप ये सब चीज़ें करके बोर हो जाते हो, essaywriting और मॉक टेस्ट लगा के बोर हो जाते हो, तो टाइपिंग प्रैक्टिस भी टाइम मिले तो हाथों हाथ करनी स्टार्ट कर दो, क्योंकि बाद में आपको टाइपिंग के लिए भी ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस टाइपिंग की भी स्टार्ट कर दो। सो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी। I hope video आपको अच्छी लगी होगी, अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना।